आज हम आपको बताएंगे बी आर सी प्लेन के इंजन कैसे बनते हैं। सबसे पहले ये हम मोटर लेते हैं, जो कि ये मोटर है, ये मोटर 1800 किलो वाट की है और 2212 और 8 टन की है। इसमें जो ब्लेड लगे हैं 1 2 3 4 5 6 7, ये 7 स्पीड इसके फर आ गए हैं ब्लेड है जो, ये हाई स्पीड है। और ये दूसरी स्लो स्पीड है। ये जो मोटर है ये वाली, ये 1400 किलो वाट की है, ये देखिए, और 10 टन की कैपेसिटी है इसकी। जो इसमें ब्लेड लगे हुए हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये 9 फर्क का जो ब्लेड है इसमें इसकी स्पीड थोड़ी सी कम है और जो दूसरे वाला है उसकी स्पीड पे ज़्यादा है। हम इसके बीच फिट करेंगे इसको। ये एक पत्ती बनाई है हमने बेंड करके और नट लगा दिए हैं। अब हम ये मोटर है जो बड़े पक्खे वाली इसमें लगाएंगे, इसमें स्क्रू के साथ फिटिंग करेंगे इसकी। वीडियो के अंत तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब भी किए, वीडियो को शेयर लाइक करें। अब हम इसको पहले पक्खा जो ब्लेड लगा हुआ है इसको निकाल देंगे ताकि जो स्क्रू है टाइट हो सके पेचकस से। इसको निकालने के बाद हम इसको ये पत्ती के ऊपर स्क्रू टाइट करेंगे। स्क्रू को फुल टाइट करना चाहिए क्योंकि ऐसा होता है भी जो ये मोटर है उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होने के कारण भी स्क्रू ढीला ना हो। दोनों साइड ये स्क्रू लगा देंगे हम। जो हमने आरसी प्लेन स्टार्ट किया है सबसे पहले उसका इंजन बनाएंगे और डेली एक एक पोस्ट डाल के डेली वीडियो बनाएगा और कंप्लीट एयरप्लेन जो होता है जेट जो होगा इसका सभी वीडियो डालेंगे हम कैसे बनता है। और ये जो हमने मोटर मंगवाई है ये मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उसमें आप डिस्क्रिप्शन में चेक करके मोटर आप भी घर पर मंगा सकते हो। बहुत ईजिली है। जो हमने जो फर लगाए हैं, ब्लेड लगाए हैं, वो कंप्यूटर के जो साइड में होते हैं उसके लगाए हैं। बाकी आप वीडियो के अंत तक बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मेरे चैनल को। इसको अच्छी तरह से टाइट कर दिए जी ताकि जब मोटर की स्पीड ज़्यादा होगी ये ढीला ना हो। ढीला होने के कारण क्या होता है, अगर ढीला हो गया और नट निकल गया तो हमारा जो ब्लेड है वो इंजन के जो बाहरला हिस्सा है उस उसमें टच होकर टूट जाएगा।
अब हम इसको ब्लेड को इसके ऊपर दोबारा लगा देंगे। और एक बात ध्यान में रखना, जब ब्लेड को लगाएंगे आप भी अच्छे से टाइट किया जाए और इसमें बल नहीं होना चाहिए ब्लेड में। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये घुमा कर देखो भी कहीं किसी पे साइड बल तो नहीं है। अगर बल होगा तो ये वाइब्रेशन करेगा, जिसके कारण वाइब्रेशन के कारण भी ये टूट भी सकता है ब्लेड। इसमें बैलेंस रह जाएगा, बैलेंस रहने के बाद ये टूटने का डर होता है। ये तो तैयार हो गया। अब हम इसको जो ये है पाइप इसमें फिटिंग करेंगे। अच्छी तरह टाइट किया जाए ताकि कोई दिक्कत ना आए बाद में। ये देखिए, जैसे कि दूसरा हम नट लगाएंगे बोल्ट उधरली साइड, इसको अच्छी तरह से चेक कर लिया भी जो पक्का है ब्लेड हमारा सेंटर में है। अगर सेंटर में नहीं है, इसको जो सुराख है सुराख में थोड़ी सी दिक्कत होगी और अच्छी तरह से सेट कर कर लगाएं, क्योंकि जो ब्लेड होता है, ब्लेड जो ये पाइप होता है इसके सेंटर में चाहिए। सेंटर होने के बाद ही जो इसकी एयर बनेगी, हाई स्पीड बनेगी हवा, उसके कारण ये अच्छा रहेगा, नहीं तो इसमें बैलेंस रहने का डर रहता है। अब हम इसको थोड़ा सा सेट करके लगाते हैं।
अब हम जो है दूसरे की फिटिंग करेंगे। दूसरे की फिटिंग इसी तरह से फिटिंग करेंगे। आप वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये दोनों इंजन हमारे रेडी हो चुके हैं। ये छोटे वाला है और ये जो दूसरे वाला इंजन है, ये बड़ा इंजन है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसको चलाकर दिखाएंगे, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करें। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।